प्रेंस आज हम बनाएंगे दूदवाली मूली की साबजी इसके लिए हम पहले मूली को जहां क्रेस कर लेंगे आप देख सकते हैं मैंने जहां सारी मूली को क्रेस कर लिया है इस तरह से अब हम कडाई गैस पर कडाई रखेंगे इसमें एक चम से देशी गी डालूंगी आप चाहे तो डाल डासल सकते हैं गी आप कम ही डाल येगा क्योंकि हम इसे दूद से बना रहे हैं तो इतनी गी की जूरूट नहीं पड़ेगी दूद और मलाई से बना रहे हैं गी हमारा हो गया है गर्म अभ इसमें डाल दीन गें जीरह तोडहा अ जीरह काट रहा से इसमें प्याज, लसन और अद्रक प्याज लसन हम से दमेंख्या से तक प्याज हो ख़्यूआ हम आप अधर को कटा ने हाउत येकर में इसमें पीसी हुई मिर्च डालूंगी जो मैंने पहले से पीस रखी है असे से बून लेंगे इसमें इसमें सारी मिर्च डाल दी है मैंने थोड़ी सी इस अस नहरा बरान होने देंगे नमक डालेंगे स्वादन सार थोड़ी सी लाल मिर्च थोड़ी सी काली मिर्च और हल्दी इसमें मसाला नहीं डालूंगी कोई हमें इसमें दूद डालना है इसलिए दूद फट जाएगा के लिए मिसाला नहीं डालेंगे थोड़ा से पानी पाकरी से भूंगे अब हम इसने मूली डाल देंगे यजिए बढेगे अब हम इसते हैं विए बबगा यची हमले गवार दोपां पानी रख़ा जोड़ा कि जाएशार अधे बड़खा बबगा़ाएए़ए़या बबड़ा पानी ऐस्वे उजड़ मोड़वार बड़खत पर ऑंकर अब हम इसमें पानी डालकर मॉली को गलने देंगे थोड़ी देर कर असे से पक जाएगी पानी में जब इसका पानी सूक जाएगा इसके बाद हम इसमें दूर डालेंगे अब हम इसको पानी सूकने तक डखकर रख देते हैं तो फ्रेंड्स जे देखे हमारी मॉली का पानी सूक गया है अब हम इसमें मलाई डालेंगे अब देखेंगे अगर दूद की जरूरत पड़ेगी तो इसमें हम थोड़ा सा दूद भी डाल देंगे अब हम इसमें थोड़ा सा दूद डालेंगे आदी के अधी तो अधी का रिए हैं इतना से दोड़ दो डाल देंगे क्योंकि इस थोड़ा से लवाएंगे तांके मूली अस्ते से इसमें पक जाए और साथ में थोड़ी से पाल की पतिया हैं इसे डाल देंगे तो फ्रेंट्स जे देखे अब हम इसे थोड़ी देर के लिए सेक लगाएंगे तांके दूद अस्ते से मूली में रच जाए तो अब हम देखते हैं फ्रेंट्स जे देखे हैं हमारी साबजी बनकर होगी है रेडी और बहुत ही बड़िया बनी है इस तरह से बनाएंगे बिलकुल मावे जैसी बनकर त्यार होती है जे देखे अब हम इसे एक बारतन में नकालेंगे प्रेंट्स जे देखे हैं हमारी साबजी मूली की टेस्टी दूदबाल साबजी बनकर रेडी है और अब बहुत ही बड़िया बनती है अगर आपके रेस्पी पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सिस्क्राइब कीजिए